क्या हाल चाल कैसे हैं आप सब आई होप घर पे होंगे और सेफ होंगे वैसे अनलॉक चल रहा है तो आप जब भी आपको काम पड़े तो आप बाहर जा सकते हैं लेकिन मास्क लगा के जाए यह अपना अभी सेनिटाइज है पूरा और सेफ है इसके लिए मैं मास्क निकाल के बात कर रहा हूँ आपसे और आज बात होगे अन्बोक्स ठंडर स्टर्ड लेकिन यह EMPTY है तो अभी मंगा आते हैं स्टर्ड को स्टर्ड तो यह है आज अपने के हम कोच यह होगा नाइफ तो आपने पास नाइफ भी है तो आईए शुरू करते हैं यह है स्टर्स ठंडर दिखने में कैसा लगा लुक तो काफी अचा है अब इसको रखते हैं यहाँ थोड़ा देश साइड में कि जगा थोड़ी साफ की जाए पहले यह भी इसको रखते हैं यहाँ साइड में तो आप बात होगी स्टर्स की ग्राफिक्स आप देखे काफी अच्छी है इसके और इसकी पैडिंग और सबसे अच्छी बात इसकी padding removable है इसको आप निकालके wash कर सकते हैं clean कर सकते हैं यह देखे side से और इसकी padding अभी तक studs के helmet में सबसे अच्छी है और यह aerodynamic है यह देखे और इसमें wind का भी दिया है आपकी air इसमें fresh जाएगी और side से निकलने का भी दिया है और सबसे अच्छा इसका यह जो है यह देखे color mercury मैं आपको और अच्छे से दिखाता हूँ तो पहले तो उसकी protection निकाली जाए कि helmet आपको और अच्छे से दिख जाए यह देखे और सबसे अच्छी बात इसकी जो padding है यह आप किया से निकाल सकते हैं यह देखे इसका लुक और मैं इसको लगा के दिखाता हूँ और अगर आप city ride करते हैं आपके पास daily computing bikes है उसके लिए काफी अच्छा है छोटी bikes के लिए क्या आप इसको ले सकते हैं लगा सकते हैं और उसका लुक है ठंडर वाले काफी comfortable है यह helmet यह देखे मैं लगा के आपसे बात कर पा रहा हूँ और यह ride करने में भी देखे कैसा लग रहा है आपको look wise और अभी मैं इसका एक shot आपको दिखाऊंगा भी कि मैं city में कैसे लगता है यह मैं अपनी एक ride दिखाऊंगा आपको छोटी सी cinematic कि आपको कैसा लग लगा कि मैं city में इसको पहन के भी चलाऊंगा वैसे काफी comfortable helmet है यह और दिखने में कैसा लग रहा है यह आप मुझे comment करके बताईए और यह देखे बार बंद करके इसकी visibility एक number काफी अच्छी है cinematic है और यह देखिए लुक वाइस भी काफी अच्छा लग रहा होगा आई होप तो पहन के तो काफी comfortable है अब बात करते हैं इसकी क्या-क्या safety है तो आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे यह देखिए यह यहाँ पर लिखा हुआ है ISI mark है यह ISI approve है और इसका जो weight है यह अंदर आपको लिखा हुआ मिल जाएगा यहाँ पर तो यह 1300 ग्राम का है यह helmet और लगाने के बाद इतना पता नहीं चल लाए कि 1300 ग्राम है और आप सोच रहे होंगा कि मैं थंडर यहाँ पर क्यों रखा हूँ क्योंकि यह MT का थंडर 3 ह SV model और यह studs का थंडर और थंडर इसके नाम है लेकिन इसमें कई और डिजाइन आपको मिल जाएंगे दो तीन तो अपने पास है यह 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 अभी मैं आपको दिखा भी दूँगा वीडियो में ही last में तो यह काफी अच्छा है पिक करने के लिए अगर आपके बाद शॉट तो हेलमेट तो काफी अच्छा है मैंने अभी इस पो राइट क्या आपको दिखा भी होगा सिनेमेटिक में कैसा आपको लगा यह बताइए का मुझे तो काफी अच्छा लगा मतलब कंपनी कैसे बना सकती इतने कम पैसे में इतना अच्छा हेलमेट समझ में नहीं आ रहा है किसमें आपको बड़े helmet की सारी खूबियां मिलेंगी और काफी अच्छा है काफी comfortable है लेकिन अगर आपको आदत नहीं है full face helmet पहनने की तो यह आपको अच्छा नहीं लगेगा तो अगर आपके आदत नहीं है तो आप इसको लीजिए अपनी आदत बनाए क्योंकि हाफ face से safety नहीं होती है full face लीजिए या modular helmet लीजिए modular helmet क्या होते है मैं आपको बता देता है modular helmet में यहां एक button होते है उसको आप दबाएंगे प्रेस करेंगे तो वो खुल जाते हैं यहां हो चाहिए यहां यहां हो उसपे भी एक वीडियो अपनी आएगी कुछ टाइम बाद और आपको किस टाइप के helmet पर वीडियो चाहिए छोटी ब्रांड बड़ी ब्रांड सस्ते helmet मेंगे helmet आपको जिस पर चाहिए आप बताईए अपने पास सारी ब्रांड्स है सब मिलेगा और अभी कुछ टाइम में इसकी वीडियो अगर आपके कमेंट में पहले यह आएगी नहीं तो और सस्ते helmet भी आ सकते हैं जैसे यह है 1795 में मतब 1795 रूपीज इतने कम पैसे में उस पर भी आपको थोड़ा सा डिस्कांट मिलेगा काफी अच्छा ओफर है आपके लिए समझ दीजे और सेफटी काफी जरूरी है और फुल फेस हेलमेट से ही सेफटी मिलती है यह आप समझ दीजे चाहे वह स्टर्ट पहनी है चाहे बड़ी ब्रांड लेकिन फुल फेस पर रहिए हाफ फेस भी यूचा कर सकते हैं नहीं चला हम से खेला अपना हवा भी ले सकते हैं बात भी कर सकते हैं और वायक पर जब और road के उपर कैसा था इसका road appearance ये comment में आप जरूर बताइए और एक चीज और ये मुझे कोई भी sponsor वीडियो नहीं है तो अभी तक इसकी हुई अच्छी बात और cinematic इसके road के उपर आपको कैसे लगे ये भी बताएगा और हाँ मैं ये भी इसमें आपको दिखा दिया हूँ कि helmet के अंदर से कैसे नजारे दिखेंगे आपको इस visor के इसके भी shots आपने cinematic में enjoy किये होंगे तो ये होगी इसकी अच्छी बात अब कुछ करते हैं इसकी minus जो मुझे लगे कि मैं इसको आज first time studs के helmet को use किया हूँ thunder को इसके पहले में पास कोई studs की brand नहीं थी तो मुझे इसके airflow ये अच्छे तो काफी है लेकिन मुझे काफी noisy लगे ये एक minus point मुझे खाली लगा इसकी padding और ding सब काफी अच्छी है इसका lock भी काफी easy काफी easy लगाना ये देख सकते हैं काफी easy इसको lock करना और lock remove करना दिखने में काफी अच्छा design में भी काफी अच्छा और लगाने के बाद इसका मुझे weight इतना पता नहीं चल रहा है जितना ये है 130 1300 gram 1300 मतलब और softness आप देख सकते हैं तो इसकी graphics की बात करते हैं इसमें branding देखें यहां पर thunder लिखे हुए है sides में आपको मिल जाएगे back side में starts की बहुत होगे इसकी बात और आपके दिमाग मिला करों इसमें graphics यही आते हैं तो आपका doubt थोड़ा दूर करते हैं इसमें आपको कितने graphics मिल सकते हैं अपने पास कुछ है और भी मिल जाएंगे आपको यह देखें यह है इसके दूसरी graphics इसमें भी thunder उपर के side लिखा हुआ है यह देखें इसमें thunder यहां लिखा हुआ मिलेगा आपको और दूसरी चीज इसमें भी आपको same मिलेगा और अगर आपको चाहिए थोड़ा सा classic look, थोड़ा सा mature तो आप यह देख सकते हैं हलका matte में है यह देखिए इसमें भी studs की branding यहां पर है और thunder आपको यहां हलका faded दिखेगा और यहां पर thunder आपको एकदम clean दिखेगा और यह थोड़ा सा classic लग रहा है blue के साथ यह देखिए कैसा है यह comment में ज़रूर बताइए और हाँ अगर आपने वीडियो सब्सक्राइब नहीं की है तो जाके इसको सब्सक्राइब पर ने जो red dollar button है और i card में आपको यहां की shop की एक वीडियो पुरानी जो है वो मिलेगी और आपको जिस type की वीडियो चाहिए मतलब modular helmet open face helmet बच्चों के helmet या sports helmet thunder के ओपर यह इसमें आपको एक benefit मिलेगा यह देखिए इस helmet में यह sun visor अगर आपको चाहिए इस पर वीडियो या अपने किसी और type के तो आप comment में ज़रूर बताएं आपको मेरे पास समिल जाएंगे जितने भी average helmet होते हैं कम price तो अपने पास starting range पूरी है आपको चाहिए steel bird, vega studs या अपने पास और भी सही है तो आप comment करें जल्दी जल्दी और तो कैसे लगे यह 3 helmet यह comment में ज़रूर बताएंगा और हाँ यह आपको लग रहा होगा helmet वापिस से नए price पर जाएगा तो नहीं यह helmet आएगा आप discount पर क्योंकि इसको मैंने use किया है one time use है लेकिन road के उपर use है इसके लिए आएगा आपको discount के उपर और हाँ अगर आपने मैं चानल सब्स्राइब नहीं किया तो उसको subscribe करें और जो Instagram है आप उस पर जाके DM कर सकते हैं मुझको किस helmet पर आपको वीडियो चाहिए वह भी मिलेगी कैसी लगी आज कि आपको यह वीडियो यह comment में ज़रू बताएगा वीडियो करते हैं यह पर समाथ thank you for watching I'm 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 I I I I